हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Samsung Galaxy M forty two five G में और Poco x2 में और देखते हैं बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जाए डिस्प्ले से, सैमसंग की है 6.6 इंच की, रेजोल्यूशन है सात सौ बीस मल्टीपल सोलह सौ पिक्सल, स्क्रीन है सुपर एमोलेड डिस्प्ले और पोको की जो डिस्प्ले है वो है six point sixty seven inch की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल, स्क्रीन है I P S L C display और इसमें आपको डुअल पंच हुआ डिस्प्ले मिलती है और आपको पोको में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। और बात करते हैं हार्डवेयर की, तो सैमसंग का है स्नैपड्रैगन का seven fifty G five G का, सी पी यू है two point two gigahertz octa core का और इसमें एट नैनोमीटर्स का फिनफेट और पोको का जो प्रोसेसर है वो स्नैपड्रैगन का है सेवन थर्टी जी का, सी पी यू है two point two gigahertz octa core का और एट नैनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर के मामले में सैमसंग बेस्ट है। बात की जाए बैक कैमरे की, सैमसंग का है क्वाड में जो मेन है फोर्टी एट पिक्सल का, फिर एट का, फिर पाँच का, फिर पाँच का। पोको का भी क्वाड में है जो मेन है सिक्सटी फोर पिक्सल का, फिर एट का, फिर टू का, फिर टू का। बात की जाए फ्रंट कैमरे की, सैमसंग का है ट्वेंटी का और पोको का है डुअल ट्वेंटी प्लस टू का। और बात करते हैं बैटरी की, तो सैमसंग में है पाँच हज़ार एम एच की, पोको में है साढ़े चार हज़ार एम एच की और दोनों फ़ोन की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। और बात की जाए चार्जर की, सैमसंग में है पंद्रह वाट का, पोको में है सत्ताईस वाट का, दोनों में टैप्स का सपोर्ट है, दोनों में आपका फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। और आपको दोनों ही फ़ोन में ट्रिपल सिम नहीं मिलती और दोनों की वारंटी है एक साल की। और सैमसंग में आपको कनेक्टिविटी मिलती है फाइव जी की, पोको में है फोर जी की और दोनों फ़ोन में रैम सेम है, छः जी बी और आठ जी बी की मिल जाती है। बात की जाए मेमोरी की, सैमसंग में एक सौ अट्ठाईस जी बी की और पोको में तीन ऑप्शन हैं और आपको सैमसंग में एंड्रॉयड इलेवन मिलता है, पोको में है एंड्रॉयड टेन। और बात की जाए प्राइस की, तो सैमसंग का स्टार्टिंग है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, पोको का स्टार्टिंग है चौदह हज़ार सॉरी पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई फ़ोन लेना है, अगर आपको कम प्राइस में फ़ोन लेना है, फर्स्ट का सपोर्ट लेना है, डिस्प्ले क्वालिटी बेस्ट लेनी है, बेस्ट कैमरा लेना है, तो आप पोको के साथ जा सकते हो। अगर आपको एक फाइव जी फ़ोन लेना है, बेस्ट प्रोसेसर लेना है, तो आप सैमसंग के साथ भी जा सकते हो।